नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज हिमाचल और मैं हूँ आपके साथ परमजीत कौर। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं विस्तार से। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी 12 सितंबर को हिमाचल प्रदेश के दौरे पर आ रही हैं। प्रियंका गांधी सुबह चंडीगढ़ से कुल्लू पहुंचेंगी। यहां पर प्रियंका गांधी और हिमाचल के मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu आपदा प्रभावितों से बात करेंगे। प्रियंका गांधी को रिसीव करने के लिए मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu शिमला से चंडीगढ़ जा रहे हैं। सुबह मुख्यमंत्री सुक्खू चंडीगढ़ एयरपोर्ट से प्रियंका गांधी के साथ कुल्लू के भंतर जाएंगे। यहां पर आपदा प्रभावितों का दर्द जानेंगे। हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश से छियासी सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की निजी व सरकारी संपत्ति तबाह हुई है। सो प्रियंका गांधी से पहले भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी हिमाचल में हुई तबाही को देख चुके हैं। सो प्रियंका गांधी का हिमाचल दौरा, प्रियंका गांधी हिमाचल आ रही हैं बाढ़ प्रभावितों से मुलाकात करने के लिए, उनकी मुश्किलों को सुनने के लिए। तो बता दें कि सुखविंदर सुक्खू भी इनके साथ रहेंगे, उनको रिसीव करने के लिए चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर जाएंगे। हिमाचल प्रदेश की आपदा को राष्ट्रीय आपदा घोषित करने पर कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष व मंडी की सांसद प्रतिभा सिंह ने बीजेपी सांसदों को लिखे गए पत्र पर बीजेपी सांसदों ने पलटवार किया है। बीजेपी ने पूर्व प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद सुरेश कश्यप ने कहा है कि मंडी की सांसद प्रतिभा सिंह का पत्र हमें प्राप्त नहीं हुआ है। हम उनको बताना चाहेंगे कि पत्र लिखने से कुछ नहीं होगा। वह मंडी की सांसद भी हैं और कांग्रेस कमेटी की प्रदेश की प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। उनका स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलना चाहिए। इस आपदा की घड़ी में वैसे भी केंद्र सरकार ने किसी भी प्रकार की कमी नहीं रखी है। एक और केंद्र सरकार ने हिमाचल प्रदेश को आपदा के लिए 1200 करोड़ से अधिक की राशि उपलब्ध कराई है। आपदा प्रभावित लोगों को 6000 से ज्यादा घर उपलब्ध करवाए गए हैं और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत 2643 करोड़ की राशि स्वीकृत की है। शायद कांग्रेस नेताओं को यह दिखता नहीं है। अब काम तो कांग्रेस सरकार को करना है, केंद्र तो सहायता प्रदान कर सकता है। तो प्रधानमंत्री से मुलाकात करें, ये कहना है सुरेश कश्यप का। तो उन्होंने ये भी कहा है कि पत्र लिखने से कुछ नहीं होगा, उनको स्वयं जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलना चाहिए, क्योंकि केंद्र सरकार से सिर्फ आर्थिक सहायता ही मिल सकती है, काम तो आपकी सरकार को ही करना होगा।